हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आपका हमारी एक और नई वीडियो में। जैसे ही किसी महिला के पीरियड मिस होते हैं, वो ये जानना चाहती हैं कि क्या उन्होंने pregnancy कंसीव कर ली है या नहीं, ताकि आगे की तैयारियां की जा सकें। तो आज की इस वीडियो में हम आपको pregnancy के ऐसे आठ लक्षण बताने जा रहे हैं जो पीरियड मिस होने से पहले ही आपको दिखाई देना शुरू हो जाते हैं और जिन्हें देखकर आप ये पहचान सकती हैं कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है या फिर नहीं। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर आपके दिमाग में कोई भी सवाल है या फिर आप मुझसे प्राइवेटली कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। लक्षणों के बारे में बात करने से पहले ये समझ लेते हैं कि आपको ये लक्षण दिखाई क्यों देते हैं। देखिए, जैसे ही आप pregnancy कंसीव करती हैं, आपके शरीर में बहुत सारे हार्मोनल बदलाव होते हैं ताकि आपकी बॉडी को pregnancy के लिए तैयार किया जा सके और इन्हीं हार्मोन चेंजेस की वजह से आपको अपनी बॉडी के अंदर बदलाव दिखाई देना शुरू हो जाते हैं और उन्हीं बदलावों को देखकर आप ये पहचान सकती हैं कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है या नहीं। चलिए अब बात करते हैं उन लक्षणों के बारे में। तो इनमें सबसे पहला लक्षण है ब्रेस्ट का हैवी हो जाना। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ब्रेस्ट के टिश्यू हार्मोन के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। ऐसे में जैसे ही आपकी बॉडी के अंदर हार्मोन का लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है, वैसे ही आपके ब्रेस्ट टिश्यू भी भारी होना शुरू हो जाते हैं और इसी वजह से आपको ब्रेस्ट हैवीनेस महसूस होगी। ज़्यादातर केसेस में जब ये हैवीनेस महसूस होती है तो इसका मतलब यही होता है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। pregnancy का दूसरा लक्षण होता है ब्रेस्ट के निप्पल का कलर बदलना। आपको बस ये ध्यान देना है कि आपके ब्रेस्ट के निप्पल का कलर तो नहीं बदल रहा है। अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब भी यही है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि pregnancy के दौरान आपकी बॉडी में जो हार्मोन बदलते हैं उसकी वजह से मेलानोसाइट प्रभावित हो जाते हैं, यानी कि इसका प्रभाव उन कोशिकाओं पर पड़ता है जो निप्पल के रंग के लिए जिम्मेदार होती हैं और इसी वजह से अगर आपने pregnancy कंसीव की है तो आपके निप्पल का कलर गहरा हो जाएगा। तीसरा लक्षण होता है बार बार टॉयलेट आना। जैसे ही आप pregnancy कंसीव करती हैं, आपका शरीर बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्लड का सर्कुलेशन शुरू कर देता है ताकि आपके गर्भाशय तक ब्लड को पहुंचाया जा सके। ऐसे में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ने की वजह से आपकी किडनी पर भी असर पड़ता है और उन्हें बहुत ज़्यादा ब्लड को फिल्टर करना पड़ता है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा टॉयलेट तैयार होती है और आपको बार-बार टॉयलेट आने की समस्या होने लगती है। अगर आपको भी बार-बार टॉयलेट जाना पड़ रहा है तो ये एक सिम्टम होता है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। चौथा लक्षण होता है आपके शरीर का जो टेम्परेचर होता है उसका बढ़ जाना और आपको मूड स्विंग्स होना। pregnancy कंसीव करते ही आपके शरीर का टेम्परेचर नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है। अगर आपने अपने टेम्परेचर को नोट किया है और अगर आपका टेम्परेचर दो हफ्ते तक बढ़ा रहे तो इसका मतलब यही है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। इसके अलावा आपको मूड स्विंग्स भी बहुत महसूस होंगे क्योंकि आपके शरीर को अभी हार्मोनल चेंजेस की आदत नहीं है जो आपकी बॉडी में हो रहे हैं और इसी वजह से आपको बार-बार मूड स्विंग्स महसूस होंगे।
पांचवा लक्षण है सर दर्द होना। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, pregnancy कंसीव करते ही आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा ब्लड को सर्कुलेट करना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है और उसी वजह से आपको सर में दर्द होने लगता है। ये pregnancy के शुरुआती लक्षणों में सबसे कॉमन लक्षण है और ये धीरे-धीरे अपने आप ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आपको बहुत दिनों से बार-बार सर में दर्द हो रहा है तो समझ लीजिए कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। छठवां लक्षण है फूड क्रेविंग होना। जैसे ही आप pregnancy कंसीव करती हैं, आपके शरीर में फूड को लेकर क्रेविंग्स होना शुरू हो जाती हैं। ऐसे में प्रेग्नेंट महिला को किसी खास चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इच्छा होने लगती है और हर वक्त उसी को खाने का दिल करता रहता है। इसके अलावा हो सकता है किसी महिला की नॉर्मल डाइट से ज़्यादा डाइट हो जाए, ये भी एक फूड क्रेविंग का ही लक्षण होता है जो कि pregnancy का लक्षण होता है। सातवां लक्षण है कब्ज या फिर कॉन्स्टिपेशन होना। जैसे ही आपकी pregnancy कंसीव होती है, आपके शरीर में हार्मोन बदलते हैं, जिसकी वजह से आपके शरीर की पाचन क्रिया धीमी पड़ जाती है और आपको खाने को पचाने में प्रॉब्लम आने लगती है और इसी वजह से आपको कब्ज या फिर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम दिखाई दे सकती है। अगर आपको भी ये समस्या दिख रही है तो हो सकता है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली हो। आठवां और सबसे कॉमन लक्षण होता है मतली या फिर उल्टी होना। pregnancy कंसीव करते ही शुरुआती दिनों में आपको मतली या फिर उल्टी आ सकती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके शरीर में हो रहे हार्मोनल बदलाव को अभी आपकी बॉडी ना तो समझ रही है और ना ही उसे एक्सेप्ट कर रही है। इसी वजह से आपको सुबह उठकर कमजोरी महसूस होती है, मतली आने लगती है या फिर आपको कुछ खट्टा खाने की भी चाहत होने लगती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो ये भी एक लक्षण है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। अब अगर आपको भी ये सारे लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो हो सकता है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली हो, लेकिन फिर भी किसी नतीजे तक पहुंचने से पहले आपको एक बार अपना pregnancy टेस्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार ये लक्षण किन्हीं और कारणों की वजह से भी दिखाई दे सकते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में comment कर सकते हैं, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।